नमस्कार दोस्तों, मैं एस्ट्रोलॉजर सचिन स्वागत और अभिनंदन करता हूँ अपने सभी प्रिय दर्शकों का। 12 नवंबर 2022 का राशिफल लेकर मैं आपके समक्ष हूँ। यह जानकारी चंद्र राशि और नाम राशि पर आधारित होगी। सूर्योदय होगा छह बज के चालीस मिनट पर, सूर्यास्त होगा पांच बज के अट्ठाईस मिनट पर। तिथि है कृष्ण पक्ष चतुर्थी, योग है सिद्ध, चंद्र राशि मिथुन, अभिजीत मुहूर्त ग्यारह बज के बयालीस मिनट ए एम से बारह बज के पच्चीस मिनट पी एम तक। राहु काल है नौ बज के बाईस मिनट ए एम से दस बज के तैंतालीस मिनट ए एम तक। आज आपका जन्मदिन है, शादी की सालगिरह है, तो आपको ढेरों ढेरों शुभकामनाएं। मेष राशि, आज कड़ा संघर्ष करने का दिन है, जिसके कारण आप तनाव और थकानग्रस्त होंगे। छोटे भाई बहनों से आपका सहयोग बना रहेगा, आत्मविश्वास बना रहेगा। आप जो भी निर्णय लेंगे उसकी सफलता के लिए खूब मेहनत करेंगे। धैर्य बनाए रखें, सभी कामों को चालू रखें, जीवन साथी से मधुर संबंध बनाए रखें, लड़ाई झगड़ा न करें। रचनात्मक शौक भरे काम आज आपको सुकून पहुंचाएंगे। जो आपके पास उधारी मांगने आए, जो आपसे उधार पैसा मांगे, उन्हें नजरअंदाज मत करिएगा, लेकिन जरूरत से ज्यादा पैसा दीजिएगा भी नहीं। परिवार में कोई जश्न हो सकता है, कोई पार्टी हो सकती है। आज आपको जीवन साथी से या अपने प्रेमी प्रेमिका से कोई अच्छा संदेश मिल सकता है, जिसको सुनकर आप खुशी से पागल हो जाएंगे। मनोरंजन होगा थोड़ा-थोड़ा। उम्मीद और प्रयास दोनों मिलकर आपको सफल बना सकते हैं। निराशा आपको और नीचे लेकर जाएगी। वृषभ राशि, कड़ा संघर्ष है, तनाव है, टेंशन है, हिम्मत करनी पड़ेगी, आलस को छोड़ना पड़ेगा, पैसे के लिए आपको संघर्ष करना पड़ेगा। बेहतरीन दिन तभी होगा जब आप खुशी खुशी हर काम करेंगे, जबरदस्ती नहीं करेंगे। आप सभी की बातों को ध्यान से सुनिए। कारोबार में तभी बड़ी सफलता मिलेगी जब आप हर पहलू को समझेंगे। विदेश जाने का अवसर मिल सकता है, Promotion मिल सकता है। मेडिकल के छात्रों के लिए समय अच्छा है। आपको कोई Business की अचानक से डील मिल सकती है। शाम, शाम के वक्त घर वालों के साथ कहीं घूमने फिरने या बाहर लंच डिनर का, सॉरी डिनर का प्रोग्राम बना, बन सकता है। सारे काम सफल होंगे, लेकिन उसके लिए कड़ा संघर्ष भी करना पड़ेगा। मिथुन राशि, आज आप किसी पारिवारिक उत्सव में भाग ले सकते हैं। आप किसी सामाजिक गतिविधि में शामिल होंगे। आर्थिक पक्ष से संतुष्ट रहेंगे। आपके परिवार के लोग आपसे प्रसन्न रहेंगे। आप अपनी वाणी से सभी का दिल जीत लेंगे। आज आप घर पर अपना ज्यादा वक्त बिताएंगे। आपकी दाहिनी आंख में कोई समस्या आ सकती है। आपकी आमदनी के नए रास्ते खुलेंगे। आपको पारिवारिक कार्यों में जीवन साथी का साथ मिलेगा। आज आप किसी मित्र से आपके मतभेद हो सकते हैं। कारोबार में कठिनाइयां आ सकती हैं। पार्टनरशिप के लिए समय अच्छा नहीं है। नौकरी पेशा लोगों के को Promotion में दिक्कत हो सकती है।
लेकिन अंततः Promotion हो भी जाएगी। मानसिक तौर पर एक्टिव रहेंगे, कुछ नए मौके आपको मिल सकते हैं। कानूनी अड़चने जो हैं कम होती हुई नजर आएंगी। जीवन साथी से साथ और सहयोग अच्छा रहेगा। बच्चों की पढ़ाई लिखाई में अच्छी सफलता मिल रही है। पारिवारिक जिंदगी में उथल पुथल रहेगा।
कर्क राशि।
आज का दिन अपव्यय और उदासा, उदासी को दिखा रहा है। प्रत्येक क्षेत्र में आपको निराशाजनक परिणाम प्राप्त होंगे, इतने धैर्य धारण करें और समस्याओं के निदान हेतु ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप करते रहे ताकि माइंड एकदम क्लियर रहे, शांत रहे। यात्रा पर सावधानी पूर्वक जाएं। प्रेमी प्रेमिका एक दूसरे से मिल सकते हैं। आप अपनी ऊर्जा को, अपनी ताकत को नीचे ना गिरने दें, अपने आत्मविश्वास को बनाए रखें और कुछ खरीदने से पहले ये सोच लें कि क्या ये आपके इस्तेमाल की है कि नहीं है। जो आपके पास पहले से है उसको भी आप यूज़ करें, नई नई चीज़ों पे खर्चा ना करें। रिश्तेदारी, दोस्ती यारी के यहाँ जाने पर आपको बेहतर महसूस होगा। जितना आप सोच सकते हैं उतना सोचिए, लेकिन चिंता बिल्कुल मत करिए। सोचिए, आगे बढ़िए, लेकिन चिंता से आपका काम बिगड़ जाएगा। किसी नए इंटरव्यू में जाने के लिए आपको कॉल आ सकती है, इंटरव्यू आ सकती, कॉल आ सकती है। आपके सामान की अतिरिक्त सुरक्षा आपको करनी होगी। ट्रैवलिंग में आपका सामान चोरी हो सकता है। तो कुल मिलाकर आपके लिए दिन ठीक है, लेकिन थोड़ी सी सावधानी भी बरतनी होगी।
सिंह राशि।
आज का दिन निवेश करने के लिए विशेष शुभ है। आज आप जो भी इन्वेस्टमेंट करेंगे उसका आपको अच्छा रिटर्न मिलेगा। मुश्किल घड़ी में किया गया पैसा आपके काम आएगा। जो अभी करेंगे वो आगे वक्त में काम आएगा। आपकी वाणी मधुर रहेगी, लोग आपकी तरफ आकर्षित होंगे और आज आप किसी ऐसी जगह पर ना जाए जहाँ पर बहुत सन्नाटा रहता हो या सुनसान जगह हो। आज आपका अच्छी अच्छी जगहों पर स्वागत होगा। एकांत जगहों पर जाना आपके लिए भारी पड़ सकता है। आज कुछ मेहमान भी आपके घर आ सकते हैं। आज का दिन मिला जुला है। आपका स्वास्थ्य ठीक रहेगा। रेगुलर एक्सरसाइज करते रहिए। पैसों के लेन देन में सावधानी रखें। दाम्पत्य जीवन में थोड़ी सी अनबन है और सलाह लेकर काम करें और अनजान लोगों पे भरोसा ना रखें और अनजान लोगों की एक कॉल पे भागते ना चला जाए और धीमे धीमे काम बन जाएंगे।
कन्या राशि।
आज सप्ताह का सर्वश्रेष्ठ दिन है। आपको समाज में मान सम्मान मिलेगा। व्यापारियों को निश्चित रूप से अनेक लाभ होंगे। सट्टेबाजी में, जुए वगैरह में, लॉटरी में कुछ पैसा बना सकते हैं। आत्मनिर्भर होंगे। प्रसन्नतादायक रहेगा दिन। सभी निर्णय सोच समझ कर लें। प्यार के मामले में आप सफल साबित होंगे। पारिवारिक सुख शांति बनी रहेगी। आपके रुके हुए काम जल्द पूरे होंगे। आने वाला वक्त आपके समय को बदल देगा। नए रोजगार के अवसर आपको मिलने वाले हैं जल्द ही। कारोबार में विस्तार होगा। आपको आकस्मिक धन लाभ होगा। Business के लिए छोटी छोटी जो टिप्स होते हैं उनको फॉलो करते हुए Business को अच्छा चलाइए। अच्छा समय है और ये जो आ, क्या कहते हैं, आज आप चाहेंगे तो अपनी पर्सनालिटी को ही एकदम से चेंज कर देंगे दुनिया के सामने।
तुला राशि।
आज किसी धार्मिक गतिविधि में शामिल होंगे। बच्चों का साथ और सहयोग आपके हृदय को प्रसन्नता उत्साह से भर देगा। आपकी पढ़ाई लिखाई अच्छी होगी। आज का दिन प्रेम संबंध के लिए सौभाग्यदायक है। आपको आपके जीवन साथी से लगाव होगा। स्वास्थ्य अच्छा रहेगा, मन अच्छा रहेगा और व्यापारियों के लिए भी सब कुछ अच्छा रहेगा। नया व्यवसाय शुरू करने का भी समय आ गया है। जल्द ही आप अपनी दुकान या फैक्ट्री लगाने में सफल रहेंगे। सेहत से जुड़े हुए मामले में आपको सावधान रहना होगा, सावधानी रखनी होगी। सेहत से जुड़े मामले में खर्चों पर काबू रखना होगा, कोशिश करनी होगी तभी सफलता मिलेगी। गलत फहमियों को दूर करना होगा। रिश्तों में जहाँ गलत फहमी है वहाँ पर जो दरार है उसको दूर करने के लिए बातचीत करें। किसी भी चीज़ को हल्के में मत लें कि आसानी से हो जाएगा। हर एक चीज़ के लिए मेहनत होगी। देर शाम तक कहीं ना कहीं से कोई उड़ती उड़ती अच्छी खबर आपको मिल जाएगी। वृश्चिक राशि, आज थोड़ा सा उदास महसूस करेंगे, काम में रुकावटें आएंगी। गाड़ी वाहन चलाते समय सावधानी रखें। सट्टेबाजी में धन का निवेश किया जा सकता है। जीवन साथी से वैचारिक मतभेद हो सकते हैं। प्रेम संबंध में दिन अशुभ रहेगा। कमर में दर्द हो सकता है, पैर में दर्द हो सकता है, चोट लग सकती है, घुटने के नीचे तकलीफ हो सकती है। आज पॉजिटिव सोचेंगे तो सेहत ठीक रहेगी। किसी से आप गर्मी में बात ना करें, ऊंची आवाज में बात ना करें, वरना रिश्ते बिगड़ सकते हैं। आज का दिन खुद में बदलाव लाने की भी आपको आवश्यकता होगी। कुछ अपनी बुरी आदतों को आपको चेंज करना पड़ेगा। व्यापारियों के लिए दिन अच्छा रहेगा। आपके रुके हुए काम पूरे होंगे। आपकी माता जी की सेहत में सुधार होगा और दिन आप थोड़े से संघर्ष के बाद अच्छा गुजार पाएंगे। धनुराशि, अविवाहित लोगों को विवाह के प्रस्ताव प्राप्त होंगे। प्रेमी प्रेमिका से मिलने का अवसर प्राप्त होगा। आपसी किसी व्यापारी जो है, जो साझेदार है, उनके साथ कोई अच्छा उनको प्रस्ताव मिल सकता है। व्यापारिक साझेदारी अच्छी हो सकती है और जीवन साथी से संबंध ठीक रहेगा। ससुराल पक्ष की तरफ से धन प्राप्ति की उम्मीद है। आपको ससुराल से लाभ हो जाए। आपके बच्चे भी अच्छे होंगे, साहसी होंगे। विद्यार्थियों के लिए दिन अच्छा रहेगा। आपके प्रयासों में सफलता छुपी हुई है। आपके दुश्मन जो है वो आपको नुकसान नहीं पहुंचा पाएंगे, लेकिन आप दुश्मनों को परास्त कर देंगे। जीवन में आने वाले सभी प्रकार के कष्ट जो हैं वो धीमे धीमे समाप्त होते चले जाएंगे। एनर्जी के साथ आप लगे रहिए, आपके काम में कोई रुकावट नहीं आएगी और आपकी नौकरी में पदोन्नति भी हो सकती है और ईश्वर की कृपा दृष्टि भी आप पर है और बॉस की, सीनियर की कृपा दृष्टि भी आप पर बनी हुई है। तो दिन ठीक रहेगा धनु राशि वालों के लिए।
मकर राशि, विद्यार्थी अध्ययन में रुचि लेंगे। प्रेमी युगल जोड़ों के लिए आज का दिन सौभाग्य का है। व्यापारी लोग व्यापार में महत्वपूर्ण निर्णय लेंगे। नौकरी में आपका दिन सामान्य से बेहतर रहेगा। आज आप कुछ ऐसा काम करेंगे जिससे आपका दिन बन जाएगा। स्वास्थ्य उत्तम रहेगा। स्वयं को ऊर्जावान महसूस करेंगे। खाली समय का आनंद लेंगे। अकलमंदी से धन का निवेश करना फलदायी रहेगा। आप अपनी अपनी मेहनत की कमाई को सोच विचार कर लगाएँ। खुशनुमा और बढ़िया शाम आपका इंतजार कर रही है। आप किसी परियोजना में सोच विचार कर पैसा लगाएँगे। नए विचारों, नए आइडियो से आप काम को और बेहतर बनाएँगे। आज आप अपने जीवन साथी के नाम पर कुछ पैसा खर्च कर सकते हैं, साथ ही साथ घूमने फिरने भी जा सकते हैं। कुंभ राशि, विद्यार्थी अध्ययन में रुचि लेंगे। प्रेमी युगल जोड़ों के लिए दिन सौभाग्य का है। व्यापारियों का व्यापार बढ़ेगा। नौकरी में आपका दिन सामान्य से बेहतर है। सट्टेबाजी, शेयर मार्केट पर निवेश कर सकते हैं। आज का दिन ऐसा करना श्रेष्ठ कार्य रहेगा। स्वयं को ऊर्जावान महसूस करेंगे। आज जो लोग कोर्ट कचहरी से जुड़े हुए हैं उनका दिन ठीक रहेगा। अपनी वाणी पर काबू रखिएगा। स्टूडेंट्स का मन पढ़ाई में अच्छी तरीके से लगेगा। धन लाभ होगा। आर्थिक स्थिति पहले से बेहतर है। बड़ा फायदा होगा। सभी दुख दूर होंगे। मीन राशि, आपकी माता जी का साथ और सहयोग मिलेगा। आपको संपत्ति खरीदनी है, कोई बड़ी चीज खरीदनी है तो रुक जाइए, लेकिन अगर कोई बढ़िया सौदा आता है तो उसको कर भी सकते हैं। अगर आप खुद सक्षम हैं किसी डील को क्लोज करने में तो कर लीजिए, वरना किसी की सहायता जरूर लीजिएगा। आज के दिन एयर कंडीशन, रेफ्रिजरेटर और बाकी घर की छोटी बड़ी चीजें आ सकती हैं। परिवार के साथ घूमने फिरने जा सकते हैं और घर पर कुछ अतिरिक्त कार्य निर्माण भी हो सकता है। आज आपकी माता जी से वैचारिक मतभेद रहेंगे। आपका रहन सहन थोड़ा कष्टमय रहेगा। घर में आज आपको डांट पड़ सकती है। घर के बड़ों की पढ़ाई लिखाई बिल्कुल जीरो रहेगी। शादीशुदा लोगों को जीवन अ, अ, साथी से कोई समस्या नहीं होगी। जो भी शादीशुदा है उनको जीवन साथी के साथ अच्छा वक्त बिताने का मौका मिलेगा। अविवाहित है तो उनके लिए शादी का प्रस्ताव आ सकता है। और जो लोग अ, किसी से बदला लेना चाहते हैं, लड़ाई झगड़े में कोई रिवेंज लेना चाहते हैं, वो लोग भी अ, कानून का सहारा लेकर सामने वाले व्यक्ति पर मुकदमा वगैरह दायर कर सकते हैं। तो ये था आपकी सभी राशि का राशिफल। उम्मीद करता हूँ आपको समय बहुत बेहतर लगा होगा, राशिफल अच्छा लगा होगा। हनुमान जी की, शिव जी की उपासना करिए, कल्याण होता चला जाएगा। तीसरा महा उपाय है जिसको करने से आपको लाभ होगा, वो है भगवान श्री कृष्ण की आराधना। उसको करने से आपको बहुत लाभ होने वाला है। अब किन किन जगहों पर आ, क्या कहते हैं चुप रहना चाहिए। एक इंसान हमेशा बोलता रहता है, लेकिन कहीं ना कहीं तो चुप रहना चाहिए। तो कौन सी ऐसी जगह है जहाँ पर इंसान चुप रहकर करोड़पति बन जाता है? तो भगवत कथा या किसी भी प्रकार की कथा सुनते समय अगर व्यक्ति मौन रहता है और ध्यान लगाकर कथा को सुनता है तो व्यक्ति वैकुंठ लोक का अधिकारी होता है और ईश्वर उसको कभी भी कोई भी कष्ट नहीं देते हैं। तो एक कथा सुनने मात्र से ही आपको इतना फल मिल सकता है, तो बाकी चीज़ों से तो न जाने कितना मिलता होगा। हरिओम, नमस्कार।